भारती फांडेशन बरोनी के COVID-19 रहत केंदर बरोनी चाप पर सोंबार को सिवी लगा कर लोगों के स्वास्त की जाँच की गई एवं ज़रत मंदों को दवाया भी बित्रित की गई है। इस कारे को शिकम बनाने के लिए स्वास्त विभाग की टीम एवं अस्थानी चिकिसक डाक्टर जोती प्रकास के संरक्षन में स्वास्त जाँच संपन करवाई गई। इसमें 15 वर्ष से अधिक सभी आयू वर्ग के लोगों को फर्स्ट सेकेंट एवं बुष्टा डोज लगाए गए। इस समद में फांडेशन के रिदेशक संजी आनन्द ने बताया कि आज विसे सीवी लगा कर अस्थानी लोगों के स्वास्त के जांच भी करवाई गई। एवं करोना रोधी टीका भी लगवाए गए हैं। उन्होंने कहा कि हम करोना महामारी के आरम से ही लोगों के स्वास्त के प्रती सजग रहे हैं। वियन पिनियोच के लिए तेगरा से समवाद दाता मेराज आलम की रिपोर्ट। प्लस में सारे रूज लगाए गया हैं। और कौन-कौन थी वैक्सिन का इस्तमाल किया आपने आज और आज आपके इस कार्यकरम यहां की जो है भारती फॉन्टेशन की वैवस्ता कैसी रही? कैसा लगा आपको? सर, यहां की वैवस्ता तो बहुत बहुत अच्छी है, यहां की वैवस्ता से हम बहुत प्रशन हैं। और हम आगे चाहते हैं कि इस तरह का आयोजन बार-बार करवाए ताकि लोगों को सहीवग हो और पुरक्षित भी रहें। मैम आपका शुब नाम जूति सर, आज भारती फॉन्टेशन में किस तरह का आयोजन रहा? आज हम लोगों ने एक शिवीर का आयोजन करवाया, जिसका मुझ के उदेश था लोगों के स्वास्त की जांच करवाया। और इसी करीब है स्वास्त विभाग के द्वारा और डॉक्टर जोती प्रकास के सान्ध्य में आज 75 से अधिक लोगों के स्वास्त की जांच भी करवाई गई। और इसके साथ साथ जो छोटे बच्चे हैं हमारे 15 प्लस वाले इसके अलावे 18 प्लस, 45 प्लस, 60 प्लस के जो लोग हैं उनकी जो ज़रुवत की वैक्सिन थी एंटी कोबीड वो भी हम लोगों ने आज लोगों को लगवाया। और आगे भी इस तरह के काज़करम हमारे द्वारा आयोजी किये जाते रहेंगे। ऐसा हमारा विश्वास है। और उनी स्वात विवाकी टीम और हमारे भारती फॉन्डेशन के जो गॉलेंटियर्स हैं उनकी टीम डेडिकेट है लोगों को कोबीड में इस तरह की सेवाय प्रदान करने है।